जो हम शायद कुछ कलीसिया के लोग भूल चुके हैं, शायद बॉर्न क्रिश्चियन हैं, जो अभी मसीह में आए हैं या नए हैं, सबके लिए प्रार्थना ज़रूरी है। प्रार्थना बहुत ज़रूरी है। हालेलुया। एक समय है जब हम प्रार्थना करते हैं और एक समय है जब परमेश्वर हमारी ज़िंदगियों में उन प्रार्थनाओं के फल उत्तर के रूप में देता है, गवाहियों के रूप में परमेश्वर हमारी ज़िंदगियों में उन प्रार्थनाओं के उत्तर देता है। आज हम उन प्रार्थनाओं के विषय में पढ़ेंगे कि प्रार्थना करना हमारी ज़िंदगी के लिए कितनी ज़रूरी है, प्रार्थना कैसे करनी है। हम अब कुछ अगले दिनों में हम प्रार्थना के विषय में हम जानेंगे। हालेलुया। सो मेरा विश्वास है कि परमेश्वर का आत्मा आपके अंदर समाएगा, परमेश्वर का आत्मा से आप भरेंगे और परमेश्वर के वचन को आप, आपके हृदय में परमेश्वर का ये वचन बोया जाएगा। आप, आपके मनों में, आपकी ज़िंदगियों में प्रार्थना जो है, परमेश्वर में प्रेयरफुल रहना, ये आपकी ज़िंदगियों में बोया जाएगा। हालेलुया। जिस तरह से हम अगर आप, हमें आर्थिक तरक्की चाहिए, हमें फाइनेंस में ब्लेस होना है, तो हम अपने, अपने काम का, अपने बिजनेस का, पैसे का हम दशमांश परमेश्वर के कामों के लिए बोते हैं। तो उसी तरह से अपने समय का दशमांश भी प्रार्थना में बोना है। ये कैसे भूल जाते हैं कलीसिया कि अपने अब पैसे का दशमांश तो आपको याद है, लेकिन अपने समय का दशमांश प्रार्थना में बोना भी जरूरी है। हालेलुया। परमेश्वर ने अधिकार दिया हमें, परमेश्वर ने अधिकार रखे हैं, लिखे हैं बाइबल में, हमें उसे पढ़ना है, उसे पढ़ना, समझना, घुटनों पर उन अधिकारों का प्रयोग करना है। हालेलुया। जो परमेश्वर ने वचन में लिख दिया उसे परमेश्वर ने बार-बार हमें, हमें आके अकेले अकेले को नहीं समझाना कि वचन में ये लिखा है वो लिखा है। परमेश्वर ने एक बार लिख दिया, उसे पढ़ो, घुटनों पे आओ, उन प्रार्थनाओं में वच, उन वचनों का इस्तेमाल करो अपनी, अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट के रिगार्डिंग। हालेलुया। फिर परमेश्वर सुनता है। आप जो दुखों में हैं, आज कलीसिया के बहुत से मेंबर्स दुखों में होते हैं, लोग जो परमेश्वर को जानते हैं वह गरीबी में है, बीमारी में है, श्रापों में है। ये परमेश्वर की मर्जी नहीं है कि आप इन चैलेंजेस में रहो। हाँ, हो सकता है कुछ समय के लिए परीक्षा आ सकती है आपकी ज़िंदगी में कि आप, आपको परमेश्वर और अधिक रीति से आपको परमेश्वर अपने में चलाना चाहता है, आपकी ज़िंदगी में परमेश्वर की अलग योजना है, परमेश्वर आपको बहुतायत के साथ ब्लेस करना चाहता है, इसलिए आपकी ज़िंदगी में वो परीक्षा है, लेकिन आप प्रार्थना में भी हो। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो प्रार्थना में नहीं हैं, इसलिए उनकी ज़िंदगी में वो चैलेंज है। सो उन चैलेंजेस को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है और वो होगा प्रार्थना के साथ। अपने समय का दशमांश भी प्रार्थना में दे, देना होगा। अगर आप चाहते हो कि हम ब्लेस हो सके, अगर चाहते हो कि परमेश्वर की योजनाएं हमारी ज़िंदगी में पूरी हों। जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो बाइबल जब पढ़ते हैं तो बाइबल में हमें परमेश्वर का पता चलता है कि परमेश्वर का हृदय हमें मालूम होता है कि परमेश्वर क्या चाहता है। परमेश्वर को जानते हैं कि परमेश्वर क्या चाहता है, परमेश्वर की क्या योजना है, परमेश्वर हमारी ज़िंदगियों से क्या चाहता है, परमेश्वर ने हमारे लिए क्या रखा है, परमेश्वर के हृदय का हमें पता चलता है। हम परमेश्वर को जानते और पहचानते हैं जब हम बाइबल पढ़ते हैं। सेम उसी तरह से जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम परमेश्वर से बात करते हैं। आमीन।
बाइबल पढ़ने से हम परमेश्वर के विषय में जानते और पहचानते हैं, लेकिन जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम परमेश्वर से बात करते हैं। हालेलुया। सो प्रार्थना ज़रूरी है। अगर आप दो घंटे बाइबल पढ़ रहे हो और आप कहो कि मैंने प्रार्थना कर ली, तो नहीं, घुटनों पे आना होगा। अगर आप आप बैठकर वर्शिप करते हो मसीही गीतों के साथ, आप वर्शिप कर रहे हो, आपने दो घंटे वर्शिप की, तीन घंटे वर्शिप की और आप सोचो कि आपने प्रार्थना कर ली, नहीं। अगर बहनें जैसे किचन में अपना काम करती है और साथ में हेडफोन लगाकर मसीही गीतों को सुनती है और वो सोचती हैं कि मैंने प्रार्थना कर ली, नहीं, ये प्रार्थना नहीं है। प्रार्थना के लिए घुटनों पे आना। हालेलुया। परमेश्वर का वचन यूहन्ना पंद्रह उसकी सात में लिखा क्योंकि यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहे तो जो चाहो मांगो वह तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया। प्रार्थना में परमेश्वर कहता है कि जो चाहो मांगो वह तुम्हारे लिए हो जाएगा यदि तुम मुझ में बने रहे। यदि तुम, जानिए कलीसिया को परमेश्वर कहता है कि यदि तुम प्रार्थना में बने रहे, यदि तुम प्रार्थना में बने रहे तो जो चाहो मांगो, फिर आपकी प्रार्थनाओं के उत्तर आएंगे यदि तुम प्रार्थना में बने रहे, परमेश्वर का वचन कहता। लेकिन आज हम विपत्ति के समय, जब कष्ट है, जब दुख है, जब बीमारी है, फिर ही हम प्रार्थना में जाते हैं कि हे परमेश्वर हमें बचा, फिर हम हाय तौबा करते हैं। लेकिन सिर्फ विपत्ति के समय स्टपनी की तरह प्रार्थना को इस्तेमाल ना करो। जब सब कुछ ठीक है तब भी प्रार्थना करो। हालेलुया। जब सब कुछ ठीक है, लेकिन नहीं जब सब कुछ ठीक है फिर तो जो जो रिश्तेदार भूल गए थे, जिन्होंने छोड़ दिया था, वो भी मेल मिलाप करने लगे हैं। अभी पैसा आ गया है, सब कुछ ठीक है, अभी प्रॉस्पेरिटी है, तो अभी महंगी महंगी चीज़ें लेने में हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं, हम शॉपिंग भी करनी है, अब नई नई बहनें डिशेस बनाना सीखती हैं। हालेलुया। अभी फ़ोन ले लिया, उसके सभी ऐप्स को, उसकी फंक्शनिंग को अभी तो सीखना है, परमेश्वर अभी तो मेरे पास टाइम नहीं। आज लोग ऐसा बोलते हैं जब सब कुछ ठीक है परमेश्वर कहता है तब भी प्रार्थना करते रहो यदि तुम मुझ में बने रहो। परमेश्वर ने नहीं कहा कि जब विपत्ति आए, जब दुख आए फिर बने रहो, हर हाल में बने रहो, या विपत्ति में हो, जब सब कुछ ठीक है तब भी मुझ में बने रहो। परमेश्वर कहता फिर जो तुम मांगोगे वह तुम्हारे लिए होगा यदि तुम मुझ में बने रहे, यदि तुम प्रार्थना में बने रहे। दूसरा, यदि परमेश्वर का वचन भी आप में बना रहा। जैसे परमेश्वर का वचन कहता है कि पियक्कड़ ना बनो, और यदि कोई व्यक्ति नशों में है और वो वचन को पढ़ता है, सुनता है, समझता है और वो नशा छोड़ दे, तो इसका मतलब कि परमेश्वर का वचन उसमें बना हुआ है, परमेश्वर का वचन उस व्यक्ति में समाया हुआ है। हालेलुया। अगर कोई व्यभिचार में है और वचन को सुना, पढ़ा, लिखा है कि परमेश्वर का वचन तो कहता है कि पवित्र बन, क्योंकि तेरा बुलाने वाला तेरा स्वर्गीय पिता पवित्र है, तो वो नशों को, उस व्यभिचार को छोड़ दे, तो इसका मतलब कि यस, परमेश्वर का वचन उसमें समाया हुआ है। तब परमेश्वर कहता तुम जो कुछ भी मांगोगे, यदि तुम प्रार्थना में बने रहे और परमेश्वर का वचन तुम में बना रहा, व्यभिचार से दूर, पाप से दूर, बुराई से दूर अगर तुम हुए और रोज प्रार्थना करने वाले व्यक्ति हुए, तब घुटनों पे आओगे और जो मांगोगे परमेश्वर कहता वह तुम्हें मैं प्रार्थना में दूंगा। हालेलुया।